नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं सभी लोग? आशा करती हूँ अच्छे ही होंगे। चलिए आज फिर आपके लिए Bollywood की कुछ और इंटरेस्टिंग स्टोरीज लेकर आई हूँ। आई होप आपको पसंद आए। पंद्रह साल के अंदर एक ही नाम से बनी दो फिल्में, एक से चमकी थी अमिताभ की किस्मत, दूसरे से अजय-अक्षय हो गए थे मशहूर। वैसे तो Bollywood में एक ही नाम से दो दो बार कई फिल्में बन चुकी हैं, लेकिन आज हम जिस फिल्म के बारे में बात करने जा रहे हैं उसकी बात ही कुछ और है। पंद्रह साल के अंदर सुहाग नाम से दो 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 बार दो अलग अलग फिल्में बनी और दोनों ही बार ये बॉक्स ऑफिस पर छा गई थी। आज हम बात करने जा रहे हैं Bollywood की उन दो फिल्मों के बारे में जो रिलीज के साथ ही बॉक्स ऑफिस पर छा गई थी और दर्शकों ने उन दिनों फिल्मों पर जमकर अपना प्यार भी लुटाया था। इतना ही नहीं, वे दोनों ही फिल्में कमाई के मामले में कई रिकॉर्ड अपने नाम भी किया था और उन दोनों ही फिल्मों का नाम था सुहाग। बता दें, सबसे पहले सुहाग नाम की फिल्म साल 1979 में सिनेमाघर में रिलीज हुई थी, जिसने Amitabh Bachchan की किस्मत ही बदल दी थी। वहीं इसके ठीक पंद्रह साल बाद यानी कि उन्नीस सौ चौरानवे में फिर से इसी नाम से एक और फिल्म बनी, जिसे जिससे ajay devgan और Akshay Kumar लोगों के बीच काफ़ी पॉपुलर हो गए थे। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि साल 1979 में आई फिल्म सुहाग की। यह एक एक्शन ड्रामा फिल्म थी जो मनमोहन देसाई द्वारा निर्देशित और कादर खान, प्रयागराज और के के शुक्ला द्वारा लिखित थी। यह फिल्म रिलीज के साथ ही बॉक्स ऑफिस पर हंगामा मचाने वाली थी, सॉरी हंगामा मचाने लगी थी और इस फिल्म को दर्शकों का इतना प्यार मिला था कि यह साल 1979 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनकर उभरी थी। और इस फिल्म में Amitabh Bachchan के साथ rekha, parveen Babi, shashikapoor भी मुख्य भूमिकाओं में थे, जबकि अमजद खान, निरूपा रॉय, कादर खान, रंजीत और जीवन सहायक भूमिकाओं में नजर आए थे। 1979 के बाद सुहाग नाम से एक और फिल्म साल उन्नीस सौ चौरानवे में सिनेमाघरों में रिलीज हुई और इस फिल्म ने अमिताभ की तरह ajay devgan और Akshay Kumar को भी एक झटके में पॉपुलर बना दिया था। यह फिल्म उन्नीस सौ चौरानवे की सातवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी थी। कुकू कोहली द्वारा निर्देशित यह एक एक्शन फिल्म थी जिसमें ajay devgan, Akshay Kumar के साथ Karishma Kapoor और nagma लीड एक्ट्रेस की भूमिकाओं में नजर आई थी। यह पहली फिल्म थी जिसमें अभिनेता ajay devgan और Akshay Kumar ने स्क्रीन स्पेस साझा किया था। एक दशक के बाद यह जोड़ी खाकी, जो कि 2004 में आई थी, और फिर अगले ही साल इंसान, जो कि 2005 में दिखाई दी थी। आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.